दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ड्राई क्लीन ओनली लिखा है, पर मैंने इसे washing machine में वॉश किया है और इसका वर्क या कपड़ा कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है।
हाय दोस्तों, welcome to Om your helper. दोस्तों, क्या आपने कभी washing machine में Delicate कपड़ों को धोया है?
washing machine में P3 programme होता है जो कि Delicate कपड़ों के लिए होता है। तो आज हम सीखेंगे कि इसे यूज़ कैसे करना है।
दोस्तों, यहाँ पे आज मेरे पास एक बहुत प्यारा सा सलवार सूट है जिसमें धागे का काम किया हुआ है और ये उसका स्ट्रेट पैंट है। पर जो Delicate चीज़ है इस सलवार सूट में वो है इसकी कोटी। इसकी कोटी में काफ़ी ज़्यादा काम किया हुआ है। तो Like अब मैं इसे washing machine में धोने वाली हूँ, ठीक है। अब इसे washing machine में कैसे सेफली धोया जाए कि इसका धागा ना निकले या कपड़े का रंग ना जाए, नए कपड़े हैं अच्छे दिखे। तो यहाँ पे जो हमारे पास Delicate है ऑप्शन, इस पे आज हम वॉश करेंगे अपने कपड़ों को। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिड ओपन कर लूँगी।
यहाँ जो मेरे पास थ्री पीस सूट है, इसे मैं सेपरेटली वॉश करूँगी। इसके साथ मैं किसी और दूसरे कपड़े को नहीं धोने वाली हूँ, क्योंकि ये कपड़ा भी नया है और मुझे नहीं पता है कि इस कपड़े में से रंग निकलेगा कि नहीं निकलेगा, इसलिए हम कोई रिस्क नहीं लेंगे। हम बस ये जो तीन चीज़ है, स्ट्रेट पैंट, कुर्ती और ये कोटी, हम इसे ही वॉश करने वाले हैं। आप Delicate प्रोग्राम में तीन चार पाँच छः कपड़ों को एक साथ भी धो सकते हैं। अगर आपको आइडिया है कि इन कपड़ों में से रंग नहीं निकलता है तो आप अपने फैंसी कपड़े, वर्क किए हुए कपड़े, नए टॉप्स जिसके चमक बरकरार रहने चाहिए, उनको एक साथ भी धो सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप किस तरह से इस प्रोग्राम को सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं जो पावर बटन है washing machine का, इसे प्रेस करके ऑन कर लूँगी। यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट P1 programme रहता है। अब हम देख लेते हैं कि Delicate कौन से प्रोग्राम में है। तो आप देख सकते हैं जो P3 programme है वो Delicate प्रोग्राम है। तो अब हमें प्रोग्राम को चेंज करके P3 में लाना होगा। तो मैं प्रोग्राम बटन को प्रेस करके P2, P3, P3 पे यहाँ ले आई हूँ, मतलब कि Delicate प्रोग्राम। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट जो वाटर लेवल है वो आपको हाई में शो हो रहा है। ये हाई वाटर इसलिए लेता है क्योंकि जब पानी का लेवल ज़्यादा होगा तो कपड़ों के बीच में फ्रिक्शन कम पैदा होगी, जिससे कि कपड़ों का वर्क ख़राब नहीं होगा, कपड़ों की फैब्रिक ख़राब नहीं होगी। यहाँ जो अल्ट्रा क्लीन ऑप्शन है, मतलब कि washing machine का पानी को गर्म करने वाला ऑप्शन है, जब आप इसे प्रेस करेंगे इस बटन को तो इसका बटन काम ही नहीं करेगा, क्योंकि Delicate में जो है ना, आप गर्म पानी में कपड़ों को नहीं धो सकते। आपने P3 programme set किया है, वो बाय डिफ़ॉल्ट हाई वाटर ले लेगा और आप गर्म पानी भी अपने से उसमें सेट नहीं कर सकते। तो इसमें आपका सोकिंग, वॉशिंग, रिंस और ड्राई होगा। तो चलिए अब मैं कर लेती हूँ प्रोग्राम को स्टार्ट। यहाँ पे जो स्टार्ट और पॉज बटन है इसे हम प्रेस करेंगे, जिससे कि प्रोग्राम स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे लिख रहा है 1.5 कप हमें डिटर्जेंट को पोर करना है, बट हम इसमें 1.5 कप डिटर्जेंट नहीं डालेंगे, हम सिर्फ आधा कप ही डिटर्जेंट डालेंगे, क्योंकि ये नए कपड़े हैं, Delicate वाले कपड़े हैं और इसमें खाली हल्का सा स्वेट का स्मेल होगा, हम चाहते हैं कि वो बस चले जाए, इसलिए नए कपड़ों की चमक बनी रहे, इसलिए हम सिर्फ हाफ कप ही इसमें डिटर्जेंट डालेंगे या उससे भी थोड़ा कम ही डालेंगे। दोस्तों, इस टिप को याद रखें कि नए कपड़ों में हम कम ही डिटर्जेंट का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, यहाँ मेरा प्रोग्राम हो चुका है फिनिश। मैं आपको यहाँ दिखाती हूँ कपड़ों को। ये देखिए, इस यहाँ पे हमारे कपड़े धुल के तैयार है। अब मैं इन्हें सूखने के लिए बाहर डाल देती हूँ। तो चलिए देखते हैं कि सूखने के बाद हमारे कपड़ों की चमक बनी हुई है या नहीं।
दोस्तों, हमने कपड़ों को धूप में हैंग कर दिया है और आप देख सकते हैं कि ये ड्राई क्लीन वाले कपड़े भी ख़राब नहीं हुए हैं washing machine में धोने के बाद भी। इनका जो आप देख रहे हैं, इनमें जो सारे काम हैं वो अभी भी अच्छे से इंटैक्ट है और कपड़ों की चमक भी बनी हुई है। आप बस इसे एक बार आयरन कर दीजिए, फिर ये बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा।